Hello guys, welcome back to my channel. Guys, Facebook page का एक जबरदस्त सेटिंग्स आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। जी हां, page and tagging. Page and tagging ये सेटिंग्स मैं आज आपके साथ शेयर करने वाला हूं, कैसे करना है और सारी के सारी सेटिंग्स कैसे ठीक ठाक करना है। चलिए आज डिटेल आपको मैं स्क्रीन रिकॉर्डर ऑन करके समझाता हूं, करके दिखाता हूं। जस्ट आप बने रहें। और इसके अलावा और भी Facebook page रिलेटेड जो भी सेटिंग्स वगैरह होते हैं Facebook page का, मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया, जैसे Facebook page का नेम कैसे चेंज करना है, Facebook page का प्राइवेसी सेटिंग्स कैसे करना है, और आज मैं आपको दिखाऊंगा कि Facebook page का पेज एंड taggingsettings कैसे ठीक ठाक करके रखना है। और इसके भी बाद बहुत सारे ऐसे सेटिंग्स वाला वीडियो आने वाले हैं। जस्ट आप चैनल के साथ रहिएगा। Facebook page का सेटिंग्स ठीक ठाक करके रखना है। अगर आप सेटिंग्स वगैरह ठीक ठाक नहीं करके रखा तो आपका पेज पे जितने भी वीडियो आप अपलोड कर दो आपके पेज का भी ग्रो नहीं होगा। ठीक है, सेटिंग्स बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं दोस्तों। जस्ट आप चैनल के साथ बने रहें और Notification Bell को ऑल बटन पे प्रेस कीजिए। और Facebook page पे अगर आप देख रहे हो तो आप पेज को फॉलो कीजिए विथ Notification Bell को ऑल बटन पे फॉलो करके रखिएगा, ताकि आपके जो भी नोटिफिकेशन पहुंचेगा आप देखिएगा और आपको हेल्प मिल जाएगा। चलिए आज का ये पेज एंड टैगिंग का सेटिंग्स डिटेल में देख लेते हैं। चलिए दोस्तों, मैं पहले फेसबुक एप्लीकेशन ऑन कर लेता हूँ। ऑन करने के बाद सीधा आपका जो पेज का प्रोफाइल हो या लोगो हो, जो भी हो, आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे ये वाला लोगो हो या ट्रिपल लाइन शो हो या आपका प्रोफाइल पिक हो, जो भी हो आपका पेज का, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद देखिएगा यहाँ पे आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी वाला ऑप्शन देखने को मिलेंगे। जस्ट यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोबारा आपको यहाँ पे सेटिंग वाला ऑप्शन देखने को मिलेंगे। जस्ट आप सेटिंग्स ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप पेज सेटिंग्स यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करेंगे दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो बनाने से पहले मैं ऑलरेडी Facebook page का नेम कैसे चेंज करना है और प्राइवेसी वाला जो ऑप्शन है, सारे के सारे ऑप्शंस के बारे में डिटेल एक वीडियो मैंने बनाया। इस वीडियो देखना चाहते हैं तो आप देखिएगा। Privacy shortcut, manage your page, इसमें भी बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। Your activity, people find and contact you, ये सारे के सारे ऑप्शंस के बारे में डिटेल वीडियो बनाई। अगर आपने नहीं देखा तो चैनल विजिट करके आप देखिएगा। 2023 में बहुत कुछ चेंजेस हो चुका, मैं डिटेल एक वीडियो बना के रखा, आप देखिएगा। चलिए अभी मैं जो दिखाने वाला हूं मैं आपको दिखाता हूं ये पेज एंड टैगिंग के बारे में। ठीक है, जैसे ये वाला ऑप्शन है प्राइवेसी के नीचे देखिए पेज एंड टैगिंग। चलिए पेज एंड टैगिंग के नीचे देखिए क्लिक कीजिए तो बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे पेज एंड टैगिंग के अंदर। ठीक है, जैसे पहला वाला जो ऑप्शन है व्यूइंग एंड शेयरिंग, और उसके नीचे देखिए लिखा है who can post on your page, आपके पेज पर कौन पोस्ट कर सकता है। इसको आप एवरीवन कीजिएगा। क्यों एवरीवन करेंगे? क्योंकि अगर आपके पेज पे कोई फॉलोअर्स आके पोस्ट करे तो आपका पेज का ग्रो होगा। उनके भी आपके फॉलोअर्स अगर पोस्ट करें तो उनको भी कोई फॉलोअर्स हो सकता है, कुछ ना कुछ फॉलोअर्स हो सकता है, तो उनको भी फॉलोअर्स के पास आपका पेज पहुंच जाएगा, ठीक है। तो इस तरह आपका पेज का रीच बढ़ जाएगा, रीच गेन होगा, ठीक है, आपका पेज ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो हो जाएगा। तो इसको आप एवरीवन करके रखिएगा, आप कभी भी इसको ओनली मी ऐसा ना करें, आप इसको एवरीवन पे क्लिक करके रखिएगा। चलिए इसको बैक कर लेता हूँ। और उसके नीचे देखिए दोस्तों, ये जो ऑप्शन है कि who can see what others post on your page, आपके पेज पर कोई आदर्श किसने पोस्ट करे तो आपके पेज पर और भी जो फॉलोअर्स होते हैं वो देख सकता है अगर एवरीवन करेंगे तो। तो इसको भी आप एवरीवन करके रखिएगा ताकि एक दूसरे के फॉलोअर्स के साथ कनेक्टिविटी हो, ठीक है। इसको बैक कर लेता हूँ। के नीचे देखिए दोस्तों, allow others to share your post to their stories, यहाँ पे भी इसको ऑन करके रखिएगा दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। जैसे कि आप किसी को अलाउ कर सकते हैं कि आपके पेज पर जो भी पोस्ट हो चुका, अगर किसी फॉलोअर्स को आपके पोस्ट पसंद आ गई तो उनके स्टोरी पे लगा सकते हैं, तो आपका पेज का रीच भी बढ़ जाएगा। इसको आप हमेशा के लिए ऑन करके रखिएगा, यह बहुत ही ज़रूरी है। आपके पेज के सेटिंग्स आप यहाँ पे ऑन करके रखिएगा। चलिए उसके नीचे जो ऑप्शंस है देखिए दोस्तों, जैसे allow others to view and leave review on your page, तो इसको भी आप ऑन करके रखिएगा ताकि आपका पेज किसने विजिट कर सकते हैं, किसने चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं और लीव कर सकते हैं, ठीक है। इसको ऑन कीजिएगा। और उसके नीचे देखिए दोस्तों, जैसे टैगिंग वाला ऑप्शन है और नीचे वाला जो ऑप्शन है जैसे who can see post you are tagged in on your page, तो इसका मतलब क्या होता है कि कौन देख सकता है कि आपका पेज पर कोई किसी ने टैग करे तो टैग की गई पोस्ट कौन देख सकता है। इसको एवरीवन कीजिएगा दोस्तों, ठीक है, एवरीवन कीजिएगा ताकि आपके पेज पर कोई किसी ने टैग करे कोई पोस्ट तो आपके जो फॉलोअर्स होते हैं फॉलोअर्स देख पाएगा। इसको एवरीवन करके रखिए। चलिए उसके नीचे देखिए दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला ऑप्शन मैं आपको दिखाऊंगा। जैसे ये वाला ऑप्शन आप देखिए रिव्यूइंग वाला, ठीक है। और रिव्यूइंग वाला ऑप्शन के नीचे देखिए जो ऑप्शन होते हैं कि review tags people add to your post before on tags appear on Facebook, यानी आपके फेसबुक पे अगर किसी ने कोई पोस्ट टैग करे आपके, तो वो टैग पहले आप देखिएगा, आप रिव्यू कीजिएगा। अगर आपको ऐसा लगे कि नहीं इसको अगर पोस्ट हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, तो आप उसको एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो इसको आप हमेशा के लिए ऑन करके रखिएगा दोस्तों। और उसके नीचे देखिए दोस्तों, review what other people see on your page, यानी आपका पेज किसी ने चाहे तो देख सकता है, चेक कर सकते हैं, विजिट कर सकते हैं। अगर विजिट करे तो उनको किस प्रकार दिखता है आपका पेज, आप यहाँ पे क्लिक करके जस्ट देख सकता है। चलिए मैं इसको क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने से देखिएगा अगर मेरा पेज अगर आप फॉलो करना चाहते हैं तो आपको इस प्रकार दिखाएगा, जैसा मैं यहाँ पे दिख रहा हूँ इस प्रकार आपका पेज दिखाएगा, ठीक है।
चलिए उसके नीचे जो ऑप्शन है review post you are tag in before the post appears on your page, यहाँ पे भी सेम बता रहे हैं जैसे मैंने पहले आपको बताया कि पेज पे अगर कोई आपके टैग करे, कोई पोस्ट हो सकता है, कोई दूसरा पेज हो सकता है, टैग करे तो आप पहले उस टैग को रिव्यू कर सकते हैं। अगर आपको लगे कि नहीं टैग ठीक ठाक है तो आप उसको अप्रूव कर सकते हैं, अदरवाइज आप उसको डिक्रीज कर सकते हैं। ठीक है, तो पहले आप यहाँ पे रिव्यू कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि पेज एंड टैगिंग इसमें जो जितने सारे ऑप्शन होते हैं मैं एक एक करके डिटेल आपको समझाया। मैं आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। अगर कोई भी दिक्कत आई, कोई भी समझने के लिए कोई प्रॉब्लम हो तो आप नीचे कमेंट कीजिएगा। बहुत सारे ऐसे सेटिंग्स होते हैं दोस्तों पेज का, ठीक है, एक एक सेटिंग्स का एक एक डिटेल वीडियो आने वाले हैं। जस्ट आप चैनल के साथ रहिएगा और फेसबुक पे अगर आप देख रहे हो तो जस्ट आप फॉलो कीजिएगा और Notification Bell को ऑल बटन पे क्लिक कीजिएगा। चलिए मिलता फिर अगले और एक नया सेटिंग्स के साथ, तब तक आपका ख्याल रखिएगा। धन्यवाद।